तो दोस्तो आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं IRCTC के निव विबसाइट से यदि आपने कंफर्म टिकट बुक कर रखे हैं उसे आप इस प्रकार केंसेल कर सकते हैं वो भी अपने मौईल फॉन से लेकिन आगे बढ़ने से पहले भाई का भी नाम जानेजे और सर्च वार में सर्च कर लेना है IRCTC Rail Connect इस अप्लिकेशन को अपने मौईल फॉन में इस्टॉल कर लेना है इस्टॉल करने के वाद ओपेन करना है इसके वाद आपको सामने कुछ इस टाइप का इंटरफियर देखने को मिल जाते हैं तो सबसे पहले आपको login पे क्लिक करना है login पे क्लिक करने के बाद आप जिस ID से ticket book कर रखे है username, password और capture feel करने के बाद login कर लेना है तो मैं फटा-फट feel कर लेता हूँ आपको इहाँ पे ticket cancel करना है तो सबसे पहले my booking पे क्लिक करेंगे इसके बाद आपने जितने भी ticket book कर रखे होंगे इस ID से आपको इहाँ पे देखने को मिल जाएंगे इसके बाद जिस ticket को आपको cancel करना है तो simple आपको ticket पे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आप इहाँ पे देख सकते हैं मैंने एक ticket book कर रखा था अनन्द भिहार से मुझपपरपुर के लिए 14 मार्च का यह तिकर आप देख भी सकते हैं यह confirm ticket book है लेकिन इस ticket को हमें cancel करना है इसके बाद आपको simple three dot पे click करना है इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं second number में cancel ticket का option देखने को मिल जाता है simple आपको cancel ticket पे click करेंगे इसके बाद select all करना है तो यहाँ पर देख सकते हैं single नाम ही ticket मैंने book कर रखा था इसके बाद simple आपको cancel कर देना है इसके बाद confirm करना है तो आप देख सकते हैं ticket हमारा cancel हो चुका है और refund amount भी यहाँ पर सोग कर रहा है 415 रुपे refund आ चुका है तो यह amount जो है 3-4 दिन में हमारे account में आ जाएंगे तो इस तरह से आप train ticket cancel कर सकते हैं slipper class था तो यहाँ पर यही 120 रुपे का आसपास cancelation charge कटा होगा इसके बाद जो भी amount है यहाँ पर आप देख सकते हैं वापस आ चुका है तो बस आज के वीडियो में बस इतना ही वीडियो पसंद वीडियो में